बढ़ेगा आधार का दायरा, क्या है यूआईडीएआई की तैयारी, आइए जानते हैं। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई ने राज्यों से आधार इकोसिस्टम का उपयोग बढ़ाने के लिए कहा है। योजना के तहत राज्यों में चलाई जा रही विभिन्न सामाजिक योजनाओं के लिए आधार ऑथेंटिकेशन सिस्टम का उपयोग बढ़ाया जाएगा। इसका मकसद डुप्लीकेट और घोस्ट लाभार्थियों को बाहर करना है। यूआईडीएआई राज्यों के कर्मचारियों को आधार के ज्यादा से ज्यादा उपयोग के बारे में प्रशिक्षण दे रहा है। इतना ही नहीं, यूआईडीएआई लोगों को 10 साल में एक बार अपने बायोमेट्रिक्स, जनसांख्यिकी आदि को भी अपडेट करने को भी अनिवार्य करेगा। त्योहारों के सीजन में 80 करोड़ लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आई है। कौन सी है ये खुशखबरी? सरकार ने गरीबों को मुफ्त अनाज देने की प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की अवधि तीन महीने यानी दिसंबर 2022 तक बढ़ा दी है। इस योजना पर सरकार चवालीस हजार सात सौ करोड़ रुपए खर्च करेगी। योजना के तहत 80 करोड़ गरीब लोगों को 5 किलो गेहूं और चावल हर महीने दिया जाएगा। ये योजना शुक्रवार 30 सितंबर को खत्म हो रही थी। इसे तीन महीने यानी अक्टूबर से दिसंबर 2022 तक के लिए और बढ़ा दिया गया है। कोरोना वायरस महामारी की रोकथाम के लिए देशव्यापी लॉकडाउन से प्रभावित गरीबों को राहत देने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अप्रैल 2020 में शुरू की गई थी। इस योजना पर सरकार अब तक तीन लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए खर्च कर चुकी है। अब अगली खबर की ओर चलते हैं जो सरकारी बैंकों से जुड़ी हुई है। भारतीय स्टेट बैंक की पूर्व प्रमुख अरुंधति भट्टाचार्य का यह कहना है कि देश को कम लेकिन मजबूत सरकारी बैंकों की जरूरत है और छोटे सरकारी बैंकों का निजीकरण या विलय किया जा सकता है। इससे पहले आरबीआई के पूर्व गवर्नर डी सुब्बाराव भी सरकार को सभी सरकारी बैंकों के निजीकरण के लिए 10 साल की रूपरेखा तैयार करने का सुझाव दे चुके हैं। भट्टाचार्य ने कहा कि उन्हें नहीं लगता कि देश को इतने सारे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की जरूरत है। सरकारी बैंकों की संख्या कम हो सकती है। सेल्फ फोर्स इंडिया की चेयरपर्सन और मुख्य कार्यपालक अधिकारी भट्टाचार्य ने कहा कि कुछ सरकारी बैंकों का निजीकरण किया जा सकता है और सार्वजनिक क्षेत्र के मजबूत बैंक अभी भी बने रह सकते हैं। तो ये थी आज की तमाम बड़ी खबरें। जरूरी।